Hello Everyone, Welcome to Shifali Cooking Classes आज मैं बनाऊंगी गोबी की कोफ़ता करी हम लौकी के कोफ़ते, मलाई कोफ़ते जनरली बनाते रहते हैं तो आज मैं कुछ डिफरेंट बनाऊंगी और कॉली फ्लावर और गोबी से कोफ़ता करी बनाऊंगी तो इसके लिए यहां मैंने एक बोल में देड़ कप कद्दुकस किया हुआ गोबी है मैंने गोबी को अच्छे से धो लिया और उसे कद्दुकस कर लिया है साथी वन टेबल स्पून धनिया पत्ती एड़ करेंगे एक टेबल स्पून दही एड़ करेंगे साथ ही मसालों में यहां red chili powder एड़ करूंगी भुना हुआ जीरा और नमक एड़ करूंगी तो यह मैंने यहां नमक एड़ किया नमक अपने taste के according डालिए और half teaspoon भुने हुए जीरे का powder एड़ करूंगी साथ ही हम इसमें बेसन एड़ करेंगे तो कम से कम बेसन के साथ हमें कोफते बनाने है मैं अभी 4 teaspoon बेसन डाल रही हूँ अगर इससे हमारी binding बन जाती है तो हम और एड़ नहीं करेंगे और अगर आपको लग रहा है कि कोफते नहीं बन पा रहे हैं वो खिल जा रहे हैं तो आप इसमें 1-2 teaspoon और डाल सकते हैं जितना कम डालेंगे कोफता उतना soft और अच्छा बनेगा तो सबी चीजों को अच्छे से मसल मसल कर मिक्स कर लीजिए और इस तरह से एक कोफता एक बॉल बनाने की कोशिश कीजिए आप इस तरह से कोफता बना कर देखिए अगर यह बाइंड हो जा रहा है तो अभी हमें और बेसन डालने की जरूरत नहीं है तो अब मैं इस प्लेट में सभी कोफतों को बना कर रख लूँगी और फिर हम इने डीप फ्राय करेंगे तो दोनों हातों की हेल्प से इने अच्छे से दबा कर इनको कोफते बना लिजिए ताकि कोफते तेल में जाके फटेंगे नहीं तो बहुत ध्यान से हमें कोफते बनाने हैं अच्छे से दबा कर अच्छे से पुरा घुमा कर हम इनके कोफते बनाएंगे तो ये मैंने सारे कोफते बना लिए हैं इतनी रेसिपी के साथ मेरे लगबग आठ कोफते बने है तो सभी को मैं चेक कर लूँगी आप देख सकते हैं कोफता अच्छे से तयार हुई है यह बॉल्स अच्छे से तयार है अब मैं इन्हें डीफ्राइ करूँगी तो मैंने तेल अल्रेडी गरम होने रख दिया है इस त केल में हम कोफतों को तलेंगे थोड़ा थोड़ा करके कोफते डालिए अगर आप एक साथ सारे कोफते डाल देंगे तो वह आपस में चुपक जाएंगे और कोफतों के फटने का डर रहेगा तो मैंने चार कोफते डाले और चारो कोफतों के बीच में थोड़ा सा स्पेस र और इसको हमें medium flame पर ही तलना है बहुत ज्यादा high flame कर दे तो गोबी अंदर से कच्चा रह जाएगा और अगर आप बहुत medium बहुत low पे बनाएंगे तो ऑफतों मैं तेल भड़ जाएगा तो medium flame पर हमें ईसे fry करना है और एक अच्छा golden brown ऑने तक हमें तलनाय से तो बीच बीच में इसको चलाते रहिए इसको उलटते पलटते रहिए और एक अच्छा गोल्डन ब्राउन कलर आने तक हमेने तलेंगे तो आप देख सकते हैं एक अच्छा कलर आना इसमें स्टार्ट हो गया है और अभी हमारे कोफते लगबग तैयार हो गए है इन अंगा करी बनाने Qué-लिए डाला है साथ भी तीज पूण बड़ि एलाइची चोटी ईलाइची दाल छीनी और लॉंग लिया है काली मिर्च का मैं पाउडर डालूगी तो आप साबुत काली मिर्च यहां डाल सकते हैं या बाद में काली मिर्च का पाउडर डाल सकते हैं तो सभी मसाले हमने यहां खड़े मसाले आपके पास और भी कोई खड़े मसाले हैं तो आप डाल सकते हैं सबी मसाले भून गए, अब मैं इसमें अद्रक लेसन हरी मिर्च डालूंगी, तो ये मैंने चॉप करके डाली है, आप इसका पेस्ट भी डाल सकते हैं, ये भी हमने अच्छे से भून लिया है, अब मैं इसमें दो प्याज का पेस्ट डालूंगी, तो मैंने प्याज को बहुत फाइन नहीं पेस्ट बनाया है बहुत फाइन नहीं पीसा है मैंने इसमें हलके से दाने छोड़े हैं हलका सा इसको मोटा पीसा है ताकि जो ग्रेवी है वो अच्छी सी थिक भी दिखे और उसमें प्याज के थोड़े छोटे-छोटे टुकडे भी आए तो आप देख सकते हैं प्याज हमारा भुन रहा है इसमें हलका हलका तेल चूटना है स्टार्ट हो गया है मैंने ग्रेवी में बहुत जादा तेल नहीं डाला है अगर मैं बहुत जादा तेल डालूँगी तो मुझे बहुत जादा तेल चूटता हुआ दिखाई देगा अब मैं इसमें हल्दी करूंगी यह हमने अभी मसाले डाले अब में इसमें 1 टेबल स्पोन धही डालूंगी और सभी चीजों को अच्छे से मिक्स कर लस़ी बहुत ज़ा प्याच के साथ बून लेंगे और पिर हम इसमें टपाइट कर दो अगर आपके टेमाटर बहुत खटे तो आप दही स्किप कर सकते हैं मैंने यहां दो टमाटर को ग्राइंड कर लिया है उसका पेस्ट बना लिया है और वो एड़ किया है अब हम प्याज टमाटर की ग्रेवी को अच्छे से भून लेंगे और इसमें कुछ मसाले डालेंगे तो यह मैं इसमें एक टेबल स्पून धनिया पाउडर एड़ कर रहे हूँ इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे साथ ही आदा टी स्पून किचिन किंग पाउडर एड़ कर रहे हूँ यह बहुत अच्छा मसाला है इससे कोई भी ग्रेवी में बहुत अच्छा टेस्ट आता है तो यह आप स्केप मत कीजिए वन फूर्थ टी स्पून काली मिर्च का पाउडर डाल रहे हूँ इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ग्रेवी को तेल छोडने तक हम पकाएंगे मैंने इस ग्रेवी में किसी भी तरह की मलाई या क्रीम का यूज नहीं किया है आप अगर इसको बहुत हेवी करना चाते हैं तो आप डाल सकते हैं अभी जैसा आपने देखा तेल छूट गया था मैंने इसमें एक कप पानी एड़ कर दिया है तो पानी आप अपने अकॉर्डिंग कम जादा कर सकते हैं आपको जितनी गाड़ी ग्रेवी चाहिए उस अकॉर्डिंग आप पानी को कम जादा कर लीजिए जब ग्रेवी में हलका सा बॉइल आ जाए तो इसमें कुफते डाल दीजिए तो मेरी ग्रेवी में हलका सा बॉइल आया मैंने इसमें सभी कुफतों को डाल दिया है कुफतों को ग्रेवी के साथ मिक्स कर लूँगी बहुत जादा हमें चलाने की जरूरत नहीं है परना कुफते फट जाएंगे और अब हम इसे ढख कर 5-7 मिनट के लिए पकाएंगे तो यह देखिए 5-7 मिनट पकने के बाद तेल पूरा उपर आ गया है और ग्रेवी हमारी तयार हो गई है कुफतों में भी ग्रेवी का बहुत अच्छा फ्लेवर आ गया है वो एकदम नरम हो गए यह देखिए अच्छे से इसमें बॉइल आया है बहुत गाड़ी नहीं है सबजी और बहुत पतली भी नहीं है तो gravy हमारी तयार हो गई है, अब मैं इसमें धनिया पत्ती एड़ करूँगी, तो ये मैंने chopped किया हुआ, धनिया इसमें एड़ किया, इसे भी हम mix कर लेंगे और एकदम लास्ट में हम इसमें गरम मसाला डालेंगे, तो सबजी पूरी तयार है, अब मैं इसमें एक पिंच, सिर्फ एक चुटकी में ने यहां गरम मसाला एड़ किया है, क्योंकि हम इसमें अल्रेडी खड़े मसाले एड़ कर चुके हैं, और अब मैंने इसे एक बोल में निकाल लिया है, और धनिया पत्ता डाल कर मैं इसे गानिश करूंगी, तो यह देखे, ग्रेवी हमारी एकदम तयार है, इसे आप रोटी, पराथा, पूडी, नान या राइस के साथ सर्फ के हो सकते हैं, बहुत अच्छी लगती है, यह बहुत सॉफ्ट इसके कोफते हैं, इतना सॉफ्ट है, तो मैं इसे एक बोल में निकाल लेती हूं कोफते को और आपको तोड के दिखाती हूं, तो यह देखिए, एकदम सॉफ्ट कोफता है, मैंने बस हलका सा स्पून को टच किया और यह तूट गया है, अगर आपको मेरे रेसिपीज पसंद आ रहे हैं, मेरे वीडियो पसंद आ रहे हैं, तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और मुझे कमेंट करके जरूर बताइए, आपको मेरे रेसिपीज कैसी लग रही हैं, सी यू इन नेक्स रेसिपी, बाई!